मनासा रामपुरा neemuch मार्ग पर चलने वाली बसों में यात्रियों से अनाप शनाप किराया वसूल के बाद भी यात्रियों को सुविधा देने के बजाय बदतमीजी की जाती है। वहीं neemuch गांधी सागर रूट पर बसों में माल ढुलाई कर परिवहन का कार्य किया जा रहा है, जिससे टैक्स की चोरी हो रही है। ओवरलोड बसों की छतों पर ओवरलोडिंग माल ढुलाई से हमेशा दुर्घटनाओं का अंदेशा बना रहता है, लेकिन उक्त रोड पर चलने वाली बसों पर नकेल कसने का काम परिवहन विभाग और जिला प्रशासन करने में नाकाम साबित हो रहा है। इसी प्रकार neemuch से भी लंबी दूरी की यात्री गाड़ियों में लगेज लाने ले जाने का काम अत्यधिक होता है। इसी प्रकार रामपुर से इंदौर चलने वाली सभी कंपनी की रात्रि यात्री बसों में यात्री बस में सवारी कम, लगेज ज्यादा रहा है। नियमों के नाम पर भी बसों में खाना पूर्ति हो रही है। किसी प्रकार के नियमों का पालन नहीं हो रहा। न ही बसों पर परमिट का फिटनेस की कोई जानकारी लिखी होती और न ही कहां से कहां तक चलने वाले रूट का नाम लिखा रहता है। आए दिन अब बिना परमिट की गाड़ियां भी अत्यधिक चल रही हैं। किराया सूची भी प्रदर्शित नहीं है। मनासा से शब्बीर हुसैन की रिपोर्ट।